Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज हम लोग REOMBINANT DNA TECHNOLOGY का पार्ट फर्स्ट डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग बेसिक से स्टार्ट करेंगे। इसमें आज हम लोग डील करेंगे डीएनए मैनिपुलेटिव एंजाइम्स के बारे में, ठीक है। और इसके बाद हम लोग कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो गेट में आए हैं। तो देखिए, अगर हम बात करें डीएनए मैनिपुलेटिव, मैनिपुलेटिव एंजाइम्स के बारे में, तो इन्हें ब्रॉडली फोर क्लासेस में क्लासिफाइड किया गया है। First is what? Nucleases, second is ligases, third आते हैं हमारे polymerases, and fourth one is modifying enzymes. Modifying enzymes. देखिए, हमें एक एक करके इन सबको डिटेल में डील करना है। तो पहले अगर हम बात करें न्यूक्लिएजेस के बारे में, तो न्यूक्लिएजेस हमें पता है कि न्यूक्लिएजेस हमारे वो एंजाइम्स होते हैं जो या तो कट करें या शॉर्टन करें या डिग्रेड करें न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को। न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को क्या करें, कट करें, डिग्रेड करें या शॉर्टन, मीन्स छोटे छोटे पीसेस में कट कर दें न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को। Nucleic acid molecules are RNA and DNA, वो होते हैं हमारे न्यूक्लिएजेस। तो अगर न्यूक्लिएजेस को हम डिटेल में डील करना चाहें तो न्यूक्लिएजेस बेसिकली आपके आ, देखिए, न्यूक्लिएजेस आपके बेसिकली न्यूक्लिक एसिड पे अटैक करेंगे। न्यूक्लिक एसिड आपका चाहे आरएनए हो सकता है, चाहे डीएनए हो सकता है। तो अगर आरएनए को अटैक कर रहा है तो कौन सा होगा, आरएनएस। क्या होगा, आरएनएस। अगर डीएनए को अटैक कर रहा है तो कौन होगा, डीएनएस। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, न्यूक्लिएजेस बेसिकली क्या करेंगे, ध्यान से सुनिए। न्यूक्लिएजेस बेसिकली आपके फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को, देखिए ध्यान से देखिएगा, जैसे ये एक, ये दूसरा, ये तीसरा, ये आपस में कैसे लिंक हैं, ये न्यूक्लियोटाइड आपस में कैसे लिंक हैं, तो ये बीच में क्या है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से लिंक हैं। तो न्यूक्लिएजेस क्या करेंगे, इन फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, ठीक है। तो न्यूक्लिएजेस बेसिकली आपके फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करते हैं। अब ये न्यूक्लियोटाइड चाहे आरएनए हो सकते हैं, चाहे डीएनए हो सकते हैं आपके। तो अगर आरएनए है, अगर आरएनए पर अटैक हो रहा है तो वो आरएनएज होंगे, अगर डीएनए पर अटैक हो रहा है तो वो क्या होंगे, डीएनएज होंगे। देखिए, आपके न्यूक्लिएजेस बेसिकली टू टाइप्स में क्लासिफाइड किए गए हैं। एक होते हैं एक्सोन्यूक्लियस, एक क्या होते हैं, एक्सोन्यूक्लियस, और दूसरे होते हैं एंडोन्यूक्लियस, ठीक है, एक्सोन्यूक्लियस एंड एंडोन्यूक्लियस। अगर मैं बात करूं कि एक्सोन्यूक्लियस को लेके, तो एक्सोन्यूक्लियस बेसिकली आपके क्या करेंगे, एक मिनट करने दीजिए।
देखिए एक्सोन्यूक्लियस बेसिकली आपके क्या करेंगे, एक्सोन्यूक्लियस आपके रिमूव करेंगे न्यूक्लियोटाइड को। रिमूव क्या करेंगे, न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करेंगे। लेकिन ये रिमूव जो होगा न्यूक्लियोटाइड, ये कहां से होगा, एंड से होगा। कहां से होगा, एंड से। Remove nucleotide one at a time from the end of a DNA molecule, from the end of a DNA molecule. अगर हम एक्सोन्यूक्लियस की बात करें, वहीं पर एंडोन्यूक्लियसेस क्या करते हैं, वहां पर भी क्या होता है आपका ब्रेक होता है, ब्रेक इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। मैं आपको भी समझाती हूँ फोटो इमेज की हेल्प से, आप एक मिनट देखिए। इंटरनल फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड, देखिए अगर हम एक्सोन्यूक्लियस की बात करें, देखिए ये हमारे क्या हैं, ये हमारे क्या हैं, न्यूक्लियोटाइड्स हैं, ठीक है। ये क्या है हमारे न्यूक्लियोटाइड, और ये बीच में क्या है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो एक्सोन्यूक्लियस क्या करते हैं, बेसिकली एक्सोन्यूक्लियस न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करेंगे, लेकिन कहां से, एंड से। कहां से, एंड से। एंड से क्लीवेज होगा, बीच से कहीं क्लीवेज नहीं होगा। एंड से फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स ब्रेक होंगे, और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक होगा तो क्या होगा, आपके न्यूक्लियोटाइड रिमूव होना स्टार्ट होंगे एक्सोन्यूक्लियस में। देखिए आप, ये आपका पूरा स्टैंड है, जब क्लीवेज हुआ तो एंड में क्लीवेज हुआ, ये देखिए ये निकल गए आपके एंड वाले न्यूक्लियोटाइड्स, देन अगेन क्लीवेज हुआ, देखिए एंड वाले फिर से न्यूक्लियोटाइड निकल गए, तो एंड से क्लीवेज होता है। द सेम वे यहां देखिए एंड से, ठीक है। जबकि एंडोन्यूक्लियस में अगर हम बात करें, एंडोन्यूक्लियस में क्या होता है हमारा इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक होता है, कोई इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होगा। देखिए क्लीवेज हुआ तो ये एक फ्रेगमेंट बन गया, एक ये फ्रेगमेंट बन गया, देन अगेन यहाँ क्लीवेज हुआ तो एक ये फ्रेगमेंट बन गया, एक ये फ्रेगमेंट बन गया, और इसमें यहाँ दो जगह क्लीवेज दिखाया गया है, तो देखिए एक ये फ्रेगमेंट, एक ये फ्रेगमेंट एंड एक ये छोटा वाला fragment. Internally phosphodiester bonds break हुए हैं। देखिए अब हमें एक्सोन्यूक्लियस को फर्दर डिटेल में स्टडी करना है। तो अगर हम एक्सोन्यूक्लियस की बात करें तो दो डिफरेंट टाइप्स के एक्सोन्यूक्लियस होते हैं। यहाँ पर दो टाइप की बात की गई है, एक है बाल 31, एक एंजाइम है बाल 31। देखिए अगर मैं बाल 31 की बात करूं तो बाल 31 को कहां से आइसोलेट किया गया है, बाल 31 को आप प्योरीफाइड कर सकते हैं बैक्टीरियम।
एल्ट्रीमोनास, एल्टीरोमोनास एस्परजियाना। बाल 31 को आप प्योरीफाई कर सकते हैं बैक्टीरियम एल्ट्रोमोनास एस्परजियाना से, ठीक है। ये क्या है बेसिकली आपका एक्सोन्यूक्लियस है। क्या है आपका बाल 31? एक्सोन्यूक्लियस है। देखिए फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स जो हैं ब्रेक हो रहे हैं एंड से, और एंड से ब्रेक होने के बाद न्यूक्लियोटाइड्स जो हैं वो क्या हो रहे हैं आपके रिमूव हो रहे हैं। देखिए यहाँ पर क्लीवेज हुआ एंड से, देख, देख रहे हैं आप, एंड से क्या हो रहे हैं आपके न्यूक्लियोटाइड्स रिमूव हो रहे हैं, ठीक है। जबकि अगर हम बात करें एक्सोन्यूक्लियस थर्ड की, एक्सोन्यूक्लियस थर्ड जो है इकोलाई से, ठीक है, इकोलाई से आप प्योरीफाई कर सकते हैं एक्सोन्यूक्लियस थर्ड को। और एक्सोन्यूक्लियस थर्ड में अगर आप डिफरेंस देखें और बाल 31 में देखें तो एक्सोन्यूक्लियस थर्ड जो है वो देखिए एक मीन्स थ्री प्राइम एंड से, थ्री प्राइम एंड पर आपका क्या होगा, थ्री प्राइम एंड पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक होगा, एंड के थ्री प्राइम एंड पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक होगा और आपका बेसिकली देखिए ओवर टाइप, ओवर हैंग टाइप बन गया है। क्या बन गया है? ओवर हैंग। दोबारा मैं रिपीट कर रही हूँ, एक्सोन्यूक्लियस थर्ड में क्या हो रहा है आपका थ्री प्राइम एंड पर जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है वो ब्रेक किया जा रहा है और थ्री प्राइम एंड वाला ही, ये देखिए ये थ्री प्राइम एंड और ये थ्री प्राइम एंड वाला न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो रहा है। इवन आप अगर बात करें हम फाइव प्राइम एंड की, तो फाइव प्राइम एंड पर कोई भी फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक नहीं हो रहा है, जबकि बाल 31 में दोनों five prime end as well as three prime end पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड जो है ब्रेक हो रहा है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, एक्सोन्यूक्लियस के हमने दो डिफरेंट टाइप्स यहाँ पे स्टडी किए हैं, एक है हमारा बाल 31 और एक है हमारा एक्सोन्यूक्लियस थर्ड। तो अगर मैं बात करूं बाल 31 की, बाल 31 में जो न्यूक्लियोटाइड हैं वो दोनों स्ट्रैंड से रिमूव्ड हो रहे हैं, ठीक है, दोनों स्ट्रैंड से, दोनों स्ट्रैंड के एंड से रिमूव हो रहे हैं न्यूक्लियोटाइड, जबकि एक्सोन्यूक्लियस थर्ड जो है वो रिमूव कर रहा है न्यूक्लियोटाइड सिर्फ और सिर्फ थ्री प्राइम टर्मिनस से, थ्री प्राइम एंड से क्या हो रहा है, न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो रहा है, जबकि five prime end as it is है। अब देखिए अगर हम बात करें एंडोन्यूक्लियस की, तो एंडोन्यूक्लियस के भी हमें डिफरेंट टाइप्स को, कुछ टाइप्स हैं वो हमें स्टडी करने हैं। First is what, S one nuclease. पहला क्या है हमारा S one nuclease. S one nuclease आप कहाँ से आइसोलेट कर सकते हैं, कलर चेंज, एक फंगस होता है एस्परजिलस oryzae fungus है आपका बेसिकली एस्परजिलस ओरिजाई, वहाँ से आप क्या है एस वन NUCLEASE को प्योरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम एस वन NUCLEASE की बात करें, एस वन NUCLEASE जो है एक एंडोन्यूक्लियस है, ये तो हमें समझ आ रहा है। ये जो है ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये point. S one nuclease degrade करता है आपके, डिग्रेड करता है आपके आरएनए को और सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को। एस वन NUCLEASE आपके आइदर आरएनए को डिग्रेड करेगा और सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को डिग्रेड करेगा, बट, बट ध्यान से सुनिएगा, बट ये डिग्रेड नहीं करता डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को। इसको डिग्रेड नहीं करता, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को डिग्रेड नहीं करता है और डीएनए आरएनए हाइब्रिड को डिग्रेड नहीं करता है। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, एस वन NUCLEASE जो है आपका डिग्रेड करता है आरएनए, आइदर ये आरएनए का स्ट्रैंड हो पूरा, ठीक है, और आरएनए हो और सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए हो, उनको डिग्रेड करेगा, लेकिन डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को डिग्रेड नहीं करेगा, as well as DNA RNA hybrid को भी ये डिग्रेड नहीं करेगा एस वन NUCLEASE, ठीक है। एंडोन्यूक्लियस है तो देखिए अगर आपका ये सपोज कीजिए ये सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए है, ठीक है, ये क्या है आपका सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए है, तो यहाँ पर इसने क्लीवेज किया, इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक हुआ और आपके फ्रेगमेंट्स शॉर्ट शॉर्ट फ्रेगमेंट्स बन गए। इन द सेम वे यहाँ पर निक है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पे ब्रेक लगा और आपका फ्रेगमेंट्स अलग-अलग हो गए, ठीक है। ध्यान रखिएगा एस वन NUCLEASE डिग्रेड करेगा आरएनए को और सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए को, but double stranded DNA and DNA RNA hybrid को ये डिग्रेड नहीं करता है, ठीक है। और देखिए क्योंकि यहाँ पर निक है, यहाँ पर क्या है निक है, ठीक है, ये क्या निक मीन्स गैप है, ठीक है, तो गैप के जो अपोजिट स्ट्रैंड है, जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है, उसके भी फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को, इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को यहाँ पर क्या कर पा रहा है, ये डिग्रेड कर पा रहा है, ब्रेक कर, नॉट डिग्रेड, ब्रेक कर पा रहा है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को, इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को क्या कर पा रहा है, ब्रेक कर पा रहा है। तो इसकी एक ये भी प्रॉपर्टी होती है कि जो ये जो एंजाइम है क्लीव करता है, मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, the enzyme will also cleave a strand opposite a nick on the complementary strand.
I hope आपको ये चीज समझ आई होगी। जो ये देखिए, जो ये निक है, ठीक है, यहाँ पर निक है, मैं एक मिनट आपको दोबारा क्लियरली दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर निक है, ठीक है, निक के अपोजिट ही कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है, तो इसके इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ये ब्रेक कर देगा, ठीक है। तो ये भी एस वन NUCLEASE की प्रॉपर्टी है। अगर नेक्स्ट अगर हम बात करें, एक होता है DNase one, DNase one, DNase one basically कहाँ से आप आ, इसे आइसोलेट कर सकते हैं डीएनएस वन को? डीएनएस वन जो है, पहली बात डीएनएस वन हमें इसे प्रिपेयर कर सकते हैं काउ के पेनक्रियास से, काउ पेनक्रियास, ठीक है। और ये single as well as double stranded molecule दोनों को कट कर सकता है। ये देखिए, सिंगल स्ट्रैंडेड को as well as double stranded DNA molecules दोनों को कट कर सकता है DNase one. Single single as well as double stranded DNA molecules को कट कर सकता है, ठीक है। डीएनए वन जो होता है वो कैसा होता है? नॉन स्पेसिफिक होता है। कैसा होता है? Non specific, non specific, non specific है। What does it mean? It means that कि ये किसी भी किसी भी इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक कर सकता है। कोई स्पेसिफिक नहीं है कि ये यहीं पर कट करेगा, किसी भी इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक कर सकता है। Next is what? Restriction endonuclease. Restriction endonuclease ये भी क्या करते हैं? इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स को ब्रेक करते हैं। लेकिन जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज हैं ये सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक रिकॉग्निशन साइट्स को ही ब्रेक करते हैं। स्पेसिफिक रिकॉग्निशन साइट को रिकॉग्नाइज करता है और वहीं पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को क्या करता है? ब्रेक करता है। स्पेसिफिक रिकॉग्निशन साइट पर ही क्या होता है? क्लीवेज होता है। रेस्ट्रिक्शन एंडो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में पढ़ेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट हमारा होता है एक mung bean nuclease. Mung bean nuclease ये भी क्या है? हमारा एंडोन्यूक्लिएज है, ठीक है। और इसे मूंग बीन NUCLEASE को कहां से प्योरीफाइड कर सकते हैं? मूंग बीन स्प्राउट से, मूंग बीन स्प्राउट्स। अच्छा, मूंग बीन NUCLEASE की अगर बात की जाए, ये स्पेसिफिक होता है, किसके लिए स्पेसिफिक है? Specific for single stranded DNA and RNA. इसके लिए स्पेसिफिक है single stranded DNA as well as RNA के लिए। देखिए, लेकिन लेकिन डबल स्ट्रैंडेड को ये डिग्रेड नहीं कर सकता, but not degrade Double stranded, double stranded को क्या है, ये डिग्रेड नहीं कर सकता है। डबल स्ट्रैंडेड क्या है, एज इट इज इंटैक्ट रहेगा, ठीक है। मूंग बीन NUCLEASE में हमें जिंक आयन की रिक्वायरमेंट होती है। किसकी होती है? इसकी कैटालिटिक एक्टिविटी के लिए हमें जिंक आयंस की रिक्वायरमेंट रहती है। इसकी कैटालिटिक एक्टिविटी के लिए मूंग बीन NUCLEASE बेसिकली एक एंजाइम है, तो इसकी एक्टिविटी के लिए हमें कैटालिटिक एक्टिविटी के लिए जिंक आयन की रिक्वायरमेंट रहती है। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ मूंग बीन NUCLEASE को लेके। मूंग बीन NUCLEASE एक एंडोन्यूक्लिएज है। ये मूंग बीन स्प्राउट से आप इसे क्या कर सकते हैं, प्योरीफाई कर सकते हैं। ये स्पेसिफिक है single stranded DNA as well as RNA के लिए। जो डबल स्ट्रैंडेड होते हैं, जो डबल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल्स हैं, ये उन्हें एज इट इज रखता है, उन्हें डिग्रेड नहीं कर सकता। इसकी कैटालिटिक एक्टिविटी के लिए हमें जिंक आयंस की रिक्वायरमेंट रहती है, ठीक है। Next is what, RNase, RNase A, RNase A. अब ऑब्वियसली नाम है आरएनएस, तो क्या करेगा ये, आरएनए को डिग्रेड करेगा, ठीक है। किसको डिग्रेड करेगा, आरएनए को, आरएनए को डिग्रेड करेगा। लेकिन कहां पर, पहली बात तो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को क्या करेगा, ये डिग्रेड करेगा, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को। और कहां पर, three prime end, three prime end of, three prime end of pyrimidine residue. ये बेसिकली क्या है, एक एंडोन्यूक्लिएज है। क्या है, एंडोन्यूक्लिएज। तो जैसे कि आपका ये आपका five prime to three prime end का है, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो इसमें ये देखेगा कि थ्री प्राइम एंड पर कहाँ पिरिमिडीन मिल रहा है। सपोज यहाँ पर, सपोज कीजिए यहाँ पर साइटोसिन मिला, ठीक है, साइटोसिन मिला इसे, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करेगा और ये एक फ्रेगमेंट और ये दूसरा फ्रेगमेंट, इस तरीके से थ्री प्राइम एंड के पर जो पिरिमिडीन रेसिड्यू होंगे वहां पर ये क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को, ठीक है। नेक्स्ट एक और होता है, एक होता है RNase H, RNase H, RNase H basically ये भी क्या है, एक एंडोन्यूक्लिएज है, ठीक है। और ये क्या करता है, ये डाइजेस्ट करता है आरएनए स्ट्रैंड को, आरएनए स्ट्रैंड को डाइजेस्ट करता है। आरएनए डीएनए हाइब्रिड के आरएनए स्ट्रैंड को डाइजेस्ट कर लेगा, आरएनए डीएनए हाइब्रिड के आरएनए स्ट्रैंड को डाइजेस्ट कर लेगा। जैसे सपोज कीजिए ये मेरा आरएनए का स्ट्रैंड है, ठीक है, और ये मेरा क्या है, डीएनए का स्ट्रैंड है, आरएनए डीएनए हाइब्रिड है। तो ये आरएनए के स्ट्रैंड को, आरएनए के स्ट्रैंड को क्या कर लेगा, ये आरएनए के स्ट्रैंड को क्या कर लेगा, डाइजेस्ट कर लेगा, ठीक है।
है, ये डाइजेस्ट करता है आरएनए के स्ट्रैंड को। ये डीएनए, ध्यान रखिएगा, आरएनएज एच सिंगल स्टैंडर्ड और डबल स्टैंडर्ड डीएनए को डिग्रेड नहीं कर सकता। सिंगल स्टैंडर्ड और डबल स्टैंडर्ड डीएनए को डिग्रेड नहीं कर सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आरएनएज एच सिर्फ और सिर्फ आरएनए स्ट्रैंड को डिग्रेड करेगा, वो भी किसके, आरएनए डीएनए हाइब्रिड की। आरएनएज एच डीएनए के स्ट्रैंड्स को डिग्रेड नहीं कर सकता है, चाहे वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए हो चाहे वो डबल स्टैंडर्ड डीएनए हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट is ligase. Next क्या है हमारे, लाइगेजेस। देखिए हमें पता है LIGASE क्या करते हैं, LIGASE हमारा ज्वाइनिंग का काम कराते हैं। LIGASE का बेसिक फंक्शन क्या है कि न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को ज्वाइन कराएंगे, join nucleic acid molecules together. ठीक है, तो देखिए दो टाइप से LIGASE काम कर सकता है यहाँ पर। अगर हम LIGASE की बात करें, देखिए पहला क्या है, दो टाइप की रिएक्शंस बेसिकली परफॉर्म कर सकता है। ये है डिसकंटिन्यूटी, मींस यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि सपोज कीजिए कि कोई फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड क्या है यहाँ पर मिसिंग हो गया है। भाई फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड आना है दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में, तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड क्या है, मिसिंग है। तो LIGASE क्या करेगा, इस फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को देखिए, डीएनए LIGASE की वजह से क्या हुआ, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड क्या है, बन गया, ज्वाइन हो गए दो न्यूक्लियोटाइड आपस में। ठीक है, एक इसका काम क्या होता है कि ज्वाइनिंग टू मॉलिक्यूल्स, एक ये मॉलिक्यूल है एक ये मॉलिक्यूल है, तो डीएनए LIGASE आएगा और इन दोनों के बीच में क्या करवाएगा, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की ज्वाइनिंग करवाएगा, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का फॉर्मेशन करवाएगा, जिससे कि ये दोनों मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, ज्वाइन हो जाएंगे आपस में। ठीक है, अब हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट is what, polymerases. ठीक है, हम सबको बेसिकली पॉलीमरेजेस का रोल पता है कि पॉलीमरेजेस क्या करते हैं हमारे। देखिए पॉलीमरेजेस क्या करते हैं, कॉपीज बनाते हैं, polymerase make copies of molecule. क्या करते हैं, कॉपीज बनाते हैं मॉलिक्यूल्स की। अब अगर हम बात करें यहाँ पर पॉलीमरेजेस की, तो देखिएगा ध्यान से, बेसिक देखिए ये है फर्स्ट है बेसिक रिएक्शन, प्राइमर है, POLYMERASE आएगा, न्यूक्लियोटाइड क्या हो जाएंगे, ऐड होना स्टार्ट कर देंगे। POLYMERASE क्या करता है, न्यूक्लियोटाइड का एडिशन स्टार्ट कर देगा, न्यूली स्ट्रैंड सिंथेसाइज्ड हो जाएगा। ये बेसिक रिएक्शन हो गई। नेक्स्ट अगर हम इसका बात करें डीएनए POLYMERASE वन की, डीएनए POLYMERASE वन अगर आप लोगों को पता हो, अपने MOLECULAR BIOLOGY पढ़ी हो, तो कॉर्नबर्ग ने, कॉर्नबर्ग ने इसके बारे में बताया था, डीएनए POLYMERASE के बारे में। तो इसीलिए हम इसे क्या, किस नाम से जानते हैं, कॉर्नबर्ग एंजाइम के नाम से भी जानते हैं डीएनए POLYMERASE वन को। अच्छा, डीएनए POLYMERASE वन, इसमें आपकी कौन-कौन सी एक्टिविटीज होती हैं डीएनए POLYMERASE वन की अगर बात की जाए, DNA POLYMERASE वन में आपकी five prime to three prime exonuclease activity होती है, three prime to five prime exonuclease activity होती है and five prime to three prime polymerase activity होती है। ठीक है, DNA POLYMERASE वन में आपकी ये तीनों एक्टिविटी होती हैं, five prime to three prime exonuclease activity, three prime to five prime exonuclease activity. इस एक्टिविटी को हम बोलते हैं proof reading activity. Five prime to three prime polymerase activity basically होती है आपकी पॉलीमराइजेशन की एक्टिविटी, ठीक है, और five prime to three prime exonuclease activity, तीन एक्टिविटी होती है। ठीक है, तो DNA POLYMERASE वन देखिए आप, ये यहाँ पर क्या रोल प्ले कर रहा है कि यहाँ पर निक को इसने फुल किया, ठीक है, थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल से इसने न्यूक्लियोटाइड को ऐड करना शुरू किया, एज वेल एज जो न्यूक्लियोटाइड ऐड थे, देखिए जो न्यूक्लियोटाइड पहले से ऐड थे उनको रिप्लेस कर दिया, existing nucleotides are replaced DNA polymerase one ने। एक जो हमारा DNA POLYMERASE वन है, ध्यान से सुनिएगा, अगर हम DNA POLYMERASE वन को प्रोटीएज ट्रीटमेंट दें, ठीक है, जैसे कि सबटिलिजन का ट्रीटमेंट दें या ट्रिप्सिन का ट्रीटमेंट दें, तो ये क्या होगा, DNA POLYMERASE वन क्लीव हो जाता है, एक एन टर्मिनल में एंड एक सी टर्मिनल में, N terminal and C terminal. तो जो सी, देखिए मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, अगर हम क्या करें, हम अपने DNA POLYMERASE वन को, ठीक है, DNA POLYMERASE वन को ट्रीट करें आपके प्रोटीएज से, जैसे कि सबटिलिजन से आप ट्रीट कर रहे हैं या फिर आप अपने ट्रिप्सिन से उसे ट्रीट कर रहे हैं, तो ये क्लीव हो जाएगा दो फ्रेगमेंट्स में, एक होता है सी टर्मिनल फ्रेगमेंट, एक होता है एन टर्मिनल फ्रेगमेंट। तो जो सी टर्मिनल फ्रेगमेंट होता है वो लार्जर फ्रेगमेंट होता है, जिसे हम बोलते हैं क्लीनो फ्रेगमेंट। ये क्या है, लार्ज फ्रेगमेंट है, क्लीनो फ्रेगमेंट। और जो एन टर्मिनल होता है वो स्मॉलर फ्रेगमेंट होता है। तो क्लीनो फ्रेगमेंट देखिएगा क्या होता है कि जैसे अगेन निक है, ठीक है, क्या है, अगेन निक है, तो निक जो है फिल्ड होगा, क्या होगा, निक फिल्ड होगा, और जो पुराने न्यूक्लियोटाइड हैं वो एज it is रहेंगे। पुराने जो न्यूक्लियोटाइड हैं जो पहले से एग्जिस्ट कर रहे थे वो रिप्लेस नहीं होंगे, वो एज it is रहेंगे। और इसको कौन ज्वाइन कर देगा, यहाँ पर बीच में एक फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की कमी है, डीएनए LIGASE से क्या होगा, वो सील जो है आ, सील हो जाएगा, डीएनए LIGASE आएगा, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना देगा इन दोनों के बीच में। दोबारा रिपीट कर रही हूँ, देखिए बी और सी वाले में क्या डिफरेंस है? बी वाले में क्या बताया जा रहा है कि डीएनए POLYMERASE वन है, डीएनए POLYMERASE वन निक है, वो निक निक बनेगा, भरेगा, ठीक है, निक न्यूक्लियोटाइड्स ऐड होना शुरू होंगे और जो एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड हैं वो रिप्लेस हो जाएंगे। लेकिन क्लीनो फ्रेगमेंट जो कि डीएनए POLYMERASE वन को जब आप प्रोटीएज से ट्रीट करते हैं, जैसे कि आपका सब्टिलिजिन हो गया, ट्रिप्सिन हो गया, इनसे आप जब इन्हें ट्रीट करेंगे तो ये दो फ्रेगमेंट में क्लीव हो जाएगा डीएनए POLYMERASE वन। एक होगा एन टर्मिनल फ्रेगमेंट, एक होगा C terminal fragment. C terminal fragment larger fragment होता है जिसे आप बोलते हैं क्लीनो फ्रेगमेंट, ठीक है, उसी की बात हो रही है यहाँ पर। तो क्या होगा कि ये सिर्फ और सिर्फ क्लीनो फ्रेगमेंट क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ निक को फिल करेगा। निक फिल होने के बाद जो एक ये जो न्यूक्लियोटाइड रह गया, जिस जो नॉट न्यूक्लियोटाइड, जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड इन दोनों के बीच में बनना है, ये बनेगा डीएनए LIGASE के थ्रू, ठीक है। लास्ट रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, लास्ट वाला कौन सा है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। अगर मैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की आपसे बात करूं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज अगर आप लोगों को याद हो किसने दिया है, टेमिन ने। टेमिन ने रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के बारे में बताया था। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज जो है बेसिकली आपका ये क्या करता है, आरएनए के टेम्पलेट से डीएनए का स्ट्रैंड का सिंथेसिस होती है। आरएनए का टेम्पलेट है और डीएनए का डीएनए टेम्पलेट की synthesis, not DNA template, DNA strand की सिंथेसिस हो रही है। तो क्या बनता है, हम इसे क्या बोल सकते हैं, C DNA, complementary DNA, C DNA की सिंथेसिस होती है। आपका आरएनए एज अ टेम्पलेट काम करेगा और डीएनए स्ट्रैंड की सिंथेसिस होगी। तो क्या बोलेंगे हम, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बन रहा है। क्या बन रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, सी डीएनए, ठीक है। अच्छा, एक और POLYMERASE होता है जिसे हम बोलते हैं Taq DNA polymerase, Taq DNA polymerase. अगर मैं टेक डीएनए POLYMERASE की बात करूं तो टेक डीएनए POLYMERASE हम किस थर्मोस्टेबल बैक्टीरियम होता है, थर्मोस्टेबल बैक्टीरियम, एक मिनट कलर चेंज करते हैं, जिसका नाम होता है थर्मस एक्वाटिक, ठीक है। ये क्या है, थर्मोस्टेबल बैक्टीरियम है थर्मस एक्वाटिकस। इससे क्या है, ये आप टेक डीएनए POLYMERASE प्योरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको Taq DNA polymerase Thermus aquaticus में मिलेगा। इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि ये एक बहुत ज्यादा स्टेबल हाई टेम्परेचर पर, क्योंकि थर्मोस्टेबल है नाम, तो बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर पर ये स्टेबल रह सकता है। हाई टेम्परेचर पे क्या है, बहुत ज्यादा स्टेबल रह सकता है, अप्रोक्सीमेटली 94 डिग्री सेल्सियस तक।
ठीक है, बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर पे क्या है, ये स्टेबल रह सकता है। ये ऑपरेट 72 डिग्री सेल्सियस पे होता है, ठीक है, और ये 94 डिग्री सेल्सियस तक क्या रह सकता है, स्टेबल रह सकता है। इसमें POLYMERASE की एक्टिविटी होती है as well as exonuclease activity होती है। मैं रिपीट कर रही हूँ, देखो डीएनए POLYMERASE में अगर आपको याद हो, हमने देखा कि POLYMERASE एक्टिविटी थी, ठीक है, प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी, इसे क्या बोलते हैं, three prime to five prime exonuclease activity को प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी, और five prime to three prime exonuclease activity थी, ठीक है। तो टैग डीएनए POLYMERASE में कौन कौन सी एक्टिविटी होती है? टैग डीएनए POLYMERASE में five prime to three prime, five prime to three prime exonuclease activity होती है, ठीक है, as well as five prime to three prime polymerase activity होती है, but but it lacks proof reading activity, but it lacks proof reading activity. Proof reading activity हमारी कौन सी कौन सी हो गई, three prime to five prime exonuclease activity. Three prime to five prime exonuclease activity को हम क्या बोलते हैं, प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी, जो कि टैग डीएनए POLYMERASE में नहीं होती है, ठीक है। टैग डीएनए POLYMERASE आप बैक्टीरियम, थर्मोस्टेबल बैक्टीरियम होता है थर्मस एक्वाटिकस, उससे आप आइसोलेट कर सकते हैं, उसे प्योरीफाई कर सकते हैं। ये बेसिकली एक्टिव रहता है 72 डिग्री सेल्सियस पर, पर ये स्टेबल रह सकता है 94 डिग्री सेल्सियस तक, 94 और 90 you can say, ठीक है, इतने हाई टेम्परेचर तक क्या है ये स्टेबल रह सकता है polymerase. I hope so polymerase वाला पार्ट आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट अब हम चलते हैं DNA MODIFYING ENZYMES पर। अगर मैं DNA MODIFYING ENZYMES की बात करूं तो इसमें हमें बेसिकली थ्री एंजाइम्स को डील करना है। First is what alkaline phosphatase, second is what polynucleotide kinase, third is what terminal deoxynucleotidyl transferase. तो पहले हम चलेंगे हमारे ALKALINE PHOSPHATASE पर। देखिए अगर बात की जाए ALKALINE PHOSPHATASE की, ALKALINE PHOSPHATASE को आप कई सारे सोर्सेज से ड्राइव कर सकते हैं, कई सारे सोर्सेज से ऑब्टेन कर सकते हैं। लाइक आपका हो गया इकोलाई, ठीक है, और आप कह सकते हैं काल्फ इंटेस्टिनल टिश्यू से, यहां से भी आप क्या कर सकते हैं, इसे आइसोलेट कर सकते हैं या इसे ऑब्टेन कर सकते हैं। देखिए ध्यान से सुनिएगा मेरी एक, मैं आपको बहुत इजी वे में आपको एक चीज समझाती हूँ। देखिए दो टर्मोलॉजी होती हैं, यहाँ तुम क्वेश्चन पे आ गए, दो टर्मोलॉजी होती हैं, एक होता है फॉस्फाटेस Phosphatase means phosphate group का रिमूव होना, फॉस्फेट ग्रुप का रिमूव होना, कहीं भी ये टर्मिनोलॉजी आपको लिखे मिले। काइनेज, काइनेज मीन्स होता है फॉस्फेट ग्रुप का ऐड होना, फॉस्फेटेज फॉस्फेट ग्रुप का निकलना, काइनेज फॉस्फेट ग्रुप का ऐड होना, ठीक है। अब यहाँ लिख रहा है एल्केलाइन फॉस्फेटेज, तो it means that alkaline phosphatase, इसका मतलब क्या है कि फॉस्फेट ग्रुप मेरा क्या है, रिमूव होगा। लेकिन कहाँ से रिमूव होगा? मेरा फॉस्फेट ग्रुप रिमूव होता है फाइव प्राइम एंड से। देखिए फाइव प्राइम एंड पर फॉस्फेट ग्रुप है, फाइव प्राइम एंड पर क्या है, फॉस्फेट ग्रुप। तो फाइव प्राइम एंड से फॉस्फेट ग्रुप क्या होता है, रिमूव होता है। एल्केलाइन फॉस्फेटेज में क्या होता है, फाइव प्राइम एंड से फॉस्फेट ग्रुप रिमूव होता है। मैं लिख देती हूँ फाइव प्राइम एंड, ठीक है, से फॉस्फेट ग्रुप क्या होगा, रिमूव होगा। और देखिए क्या आ गया, OH ग्रुप आ गया, hydroxyl group, phosphate group remove हुआ और क्या आ गया, OH ग्रुप आ गया, ठीक है। <coughs> Next is what, polynucleotide kinase. Next क्या है हमारा, POLYNUCLEOTIDE KINASE. अब क्या आ रहा है word, kinase. Kinase means phosphate group add होगा, ठीक है। अब फॉस्फेट ग्रुप कहाँ ऐड होगा, फॉस्फेट ग्रुप हमारा ऐड होता है फाइव प्राइम एंड। कहाँ ऐड होता है, फाइव प्राइम एंड पर। फाइव प्राइम एंड पर हम क्या करते हैं, फॉस्फेट ग्रुप को ऐड कराते हैं। इसीलिए ये जो हमारे कहाँ पर ऐड कराते हैं, फाइव प्राइम एंड पर, ठीक है। इसीलिए ये जो हमारे होते हैं एंड लेबलिंग डीएनए मॉलिक्यूल्स के लिए यूज किया जाता है, end labelling DNA molecules. Next is what, terminal deoxynucleotidyl kinase. Terminal deoxynucleotidyl kinase. अगर मैं बात करूं टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडिल काइनेज की, पहली बात ये कैसे होते हैं, टेम्पलेट इंडिपेंडेंट होते हैं। They don't need any template, template independent, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान से सुनना, देखो टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज, ठीक है, तो क्या होगा कि आइदर ये सिंगल स्टैंडर्ड और डबल स्टैंडर्ड दोनों के लिए काम कर सकते हैं, because they don't need any template, चाहे सिंगल स्टैंडर्ड हो चाहे डबल स्टैंडर्ड हो। तो अगर सिंगल, फर्स्ट वाला फिगर देखना, सिंगल स्टैंडर्ड है, थ्री प्राइम एंड पर क्या हुआ, न्यूक्लियोटाइड्स आके क्या हो गए, ऐड होना स्टार्ट हो गए। क्या हुआ, थ्री प्राइम एंड पर क्या हुआ, न्यूक्लियोटाइड आके क्या होना हो गए, ऐड होना स्टार्ट हो गए, ठीक है। इनकमिंग न्यूक्लियोटाइड क्या हो गए, ऐड होना स्टार्ट हो गए।
वहीं पर अगर सेकंड वाले फिगर में आप देखें तो देखिए फिर से थ्री प्राइम एंड पर न्यूक्लियोटाइड हो रहे हैं, लेकिन ये क्या है, डबल स्ट्रैंडेड। क्या है, डबल स्ट्रैंडेड। तो थ्री प्राइम एंड पर क्या हो रहे हैं, न्यूक्लियोटाइड्स ऐड हो रहे हैं। तो टर्मिनल, देखो नाम है terminal, terminal means three prime end पर, थ्री प्राइम एंड पर डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडल, डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड्स आएंगे और आके क्या होंगे, जैसे कि आप सपोज कीजिए डीसीटीपी हो गया, ठीक है। अब ये डीसीटीपी के मॉलिक्यूल्स आएंगे और सी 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 इस तरीके से पूरी क्या है, होमोपॉलीमर टेलिंग हो जाएगी थ्री प्राइम एंड पर, सी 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 के इस तरीके से सी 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 सी, तो ये होमोपॉलीमर टेलिंग हो गई थ्री प्राइम एंड पर, ठीक है। I hope so आपको ये अच्छे से समझ आएगा। टर्मिनल डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज, एक होमोपॉलीमर टेलिंग बन जाती है थ्री प्राइम एंड पर, आइदर सिंगल स्टैंडर्ड हो और डबल स्टैंडर्ड हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। डीएनए का स्टैंड हो, आरएनए का हो, कोई दिक्कत नहीं, होमोपॉलीमर टेलिंग हो जाएगी, ठीक है। चलिए इतना I hope so चीजें समझ आई होंगी, मैं एक बार समराइज कर देती हूँ, बहुत ईजी है, कुछ नहीं। हमने डीएनए मैनिपुलेटिव एंजाइम्स में हमने न्यूक्लियस, LIGASE, POLYMERASE और MODIFYING ENZYMES की बात की है। अगर मैं NUCLEASE की बात करूं तो इसमें आपके आरएनए पे अटैक कर सकता है NUCLEASE और डीएनए पे अटैक कर सकता है। आरएनए पे अटैक कर रहा है तो आरएनए, डीएनए पे अटैक कर रहा है तो डीएनए। NUCLEASE आपके दो काइंड के हो सकते हैं, एक्सोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस। एक्सोन्यूक्लियस होते हैं जो एंड पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करें, ठीक है, और जो एक्सो जो एक्सोन्यूक्लियस होते हैं वो एंड पर अटैक करते हैं, जो एंडोन्यूक्लियस होते हैं वो इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करते हैं, ठीक है। आपके then हमने डिफरेंट टाइप के एक्सोन्यूक्लियस पढ़े, जैसे बाल थर्टी वन एक्सोन्यूक्लियस थर्ड, बाल थर्टी वन आपने एल्टीरोमोनास एस्परजिना से आइसोलेट किया और इसमें डबल स्ट्रैंडेड मीन्स दोनों न्यूक्लियोटाइड एक साथ निकल रहे थे, दोनों एंड से न्यूक्लियोटाइड्स रिमूव हो रहे हैं, दोनों स्ट्रैंड से, नॉट दोनों न्यूक्लियोटाइड, दोनों स्ट्रैंड से न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो रहे हैं। जबकि एक्सोन्यूक्लियस थर्ड में सिर्फ और सिर्फ थ्री प्राइम टर्मिनस से न्यूक्लियोटाइड जो है रिमूव हो रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ थ्री प्राइम टर्मिनस से, ठीक है। जबकि हम एंडोन्यूक्लियस में बात करें तो जो एस वन NUCLEASE है, S one, S one nuclease Aspergillus oryzae जो कि एक फंगस है, उससे आप ऑब्टेन कर सकते हैं। ये डिग्रेड करेगा आरएनए को और सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को, लेकिन ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए और डीएनए आरएनए हाइब्रिड को डिग्रेड नहीं करता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग दिमाग में रखिएगा, ठीक है। और अगर जैसे सपोज कीजिए कोई स्ट्रैंड है डबल स्ट्रैंडेड, उसमें एक स्ट्रैंड में निक है, तो उसका जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड होगा उस पे भी, उस कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड के इंटरनल फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करेगा और क्या करेगा, स्ट्रैंड्स को अलग अलग कर देगा, ठीक है। मीन्स क्लीवेज हो जाएगा, मीन्स दो स्ट्रैंड क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे, एक एक पार्ट बन गया, एक एक फ्रेगमेंट, मीन्स शॉर्ट हो गए फ्रेगमेंट्स, ठीक है। Next is what DNase one, आप काउ पेनक्रियास से आइसोलेट कर सकते हैं, नॉन स्पेसिफिक हो सकता है, कहीं भी कट कर सकता है। Restriction endonuclease specific recognition site पे कट करेगा। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस को हम नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे।
Then mung bean nuclease, mung bean nuclease जो है, जो मूंग बीन स्प्राउट्स होते हैं, हम उनसे आइसोलेट प्योरीफाई कर सकते हैं। ये एक एंडोन्यूक्लियस है, स्पेसिफिक होते हैं single stranded DNA and RNA के लिए। ये डिग्रेड नहीं करते डबल स्टैंडर्ड को, डबल स्टैंडर्ड को एज it is intact रहता है, डबल स्टैंडर्ड पर ये कोई काम नहीं करते। इनकी कैटालिटिक एक्टिविटी के लिए हमें जिंक आयंस की रिक्वायरमेंट रहती है। आरएनएज एच जो है वो भी एक एंडोन्यूक्लियस है, ये आरएनए डीएनए हाइब्रिड के आरएनए स्ट्रैंड को डिग्रेड करवाने में हेल्प करता है आरएनएज एच। सिंगल स्टैंडर्ड और डबल स्टैंडर्ड डीएनए पे इसका कोई रोल नहीं होता, डीएनए को ये कैसे भी डिग्रेड नहीं करता है। जबकि आरएनएज ए क्या है, वो भी एक एंडोन्यूक्लियस है, लेकिन आरएनएज ए क्या करेगा, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए के थ्री प्राइम एंड पर, थ्री प्राइम एंड से अगर कोई उसे पिरिमिडीन रेसिड्यू दिख रहा है तो उसे क्या कर देगा, वहां पर उसके फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक कर देगा, ठीक है, थ्री प्राइम एंड से। सपोज यहां से इसे दिखा, यहाँ पर सपोज कीजिए ए है, यहाँ पर क्या करेगा ये, यहाँ पर ब्रेक कर देगा फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को, ठीक है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए के। LIGASE ज्वाइनिंग का रोल प्ले करते हैं, पॉलीमरेजेस क्या करेंगे, कॉपीज बनाएंगे मॉलिक्यूल्स की, न्यूक्लियर न्यूली सिंथेसाइज्ड स्ट्रैंड बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट is what, अच्छा हमने टेक डीएनए POLYMERASE के बारे में अच्छे खासा डील किया कि एक थर्मोस्टेबल बैक्टीरियम से आप इसे प्योरीफाई कर सकते हैं, थर्मस एक्वाटिकस इस बैक्टीरिया का नाम है। इसकी जो ऑप्टिमल एक्टिविटी होती है 72 डिग्री सेल्सियस पे होती है, लेकिन ये फिर भी डिग्रेड नहीं होता 94 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। इसमें आपके 5 prime to 3 prime exonuclease activity मिलेगी as well as 5 prime to 3 prime polymerase activity मिलेगी, बट प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी नहीं मिलती इसमें। देखिए DNA MODIFYING ENZYMES होते हैं, एंजाइम्स होते हैं लाइक एल्केलाइन, बहुत इंपॉर्टेंट है। DNA MODIFYING ENZYMES कौन से हो गए आपके, alkaline phosphatase, polynucleotide kinase, terminal deoxynucleotidyl transferase. अगर मैं बात करूं alkaline phosphatase, phosphatase means phosphate group का रिमूव होना। अब एल्केलाइन फॉस्फेटेज है तो आप इसे इकोलाई से और काल्फ इंटेस्टाइनल टिश्यू से ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। ALKALINE PHOSPHATASE 5 प्राइम एंड पर फॉस्फेट ग्रुप रिमूव होगा, 5 प्राइम एंड से क्या होगा, फॉस्फेट ग्रुप रिमूव होगा, ठीक है। अच्छा, अगर बात की जाए आपका जो इकोलाई वाला होता है, इकोलाई एल्केलाइन फॉस्फेटेज से अगर आपने सपोज कीजिए बैक्टीरिया से एल्केलाइन फॉस्फेटेज को आइसोलेट किया और काफ इंटेस्टाइन टिश्यू से आइसोलेट किया, तो कौन सा ज्यादा स्टेबल होगा? तो हमारा स्टेबल होता है बैक्टीरियल वन। बैक्टीरियल वन क्या होता है, ज्यादा स्टेबल होता है देन काफ इंटेस्टिनल टिश्यू वाले से।
Polynucleotide kinase, kinase है मींस फॉस्फेट ग्रुप ऐड करेगा, तो कहाँ ऐड करता है, फाइव प्राइम एंड पर। फाइव प्राइम एंड पर क्या करेगा, फॉस्फेट ग्रुप को ऐड करेगा। वहीं पर टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज में क्या होगा, टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज में आपका पहली बात टेम्पलेट इंडिपेंडेंट है, एज वेल एज इसमें क्या होता है, न्यूक्लियोटाइड्स डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड जो है ऐड होता है थ्री प्राइम एंड पर। थ्री प्राइम एंड पर क्या होगा, डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड ऐड होंगे, जैसे कि डीसीटीपी हो गया, डीएटीपी हो गया। तो ये न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, थ्री प्राइम एंड पर ऐड होंगे। अब थ्री प्राइम एंड पर ऐड हो रहे हैं तो होमोपॉलीमर टेलिंग बनेगी। होमोपॉलीमर टेलिंग आप समझ रहे हैं ना, देखिए ऐसे समझिए, जैसे समझिए ये आपका कोई स्टैंड है, अब इस पे आपने suppose C D C T P add किया तो सी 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 इस तरीके से पूरा सी आता जा रहा है ना, तो होमोपॉलीमर, होमोपॉलीमर हो गया ना, तो होमोपॉलीमर टेलिंग हो गई, homopolymer tailing three prime end पर। ठीक, चलिए अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Now the first question है गेट 2021 में अभी रिसेंटली ही पूछा गया है, the enzyme which adds phosphate group, add phosphate group to the free five prime terminus of a DNA sequence is. अब देखिए ध्यान से सुनिएगा, पहली बात ऐड कर रहा है तो क्या बी वाले का कोई रोल आएगा फॉस्फेटेस का? बिल्कुल नहीं आएगा। फॉस्फेटेस क्या करता है, फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव कराता है, तो पहला ये ऑप्शन टर्मिनेट हो गया। आप टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज को देखिए, टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफरेज में क्या होता है कि थ्री प्राइम एंड पर, थ्री प्राइम एंड पर न्यूक्लियोटाइड ऐड होते हैं, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी रिमूव हो गया। अब बात की जाए एडिनोसाइन काइनेज और POLYNUCLEOTIDE KINASE पर, तो काइनेज है ऑब्वियसली फॉस्फेट ग्रुप ऐड होगा, लेकिन free five prime terminus, five prime terminus which one, polynucleotide kinase. समझ आया कि क्यों एडिनोसाइन काइनेज नहीं होगा, क्योंकि एडिनोसाइन काइनेज में फाइव प्राइम एंड पर फॉस्फेट ग्रुप ऐड होगा, लेकिन POLYNUCLEOTIDE KINASE में अभी हमने क्या देखा, पॉली, POLYNUCLEOTIDE KINASE में हमने देखा कि जो आपका फाइव प्राइम एंड है, जो आपका फाइव प्राइम एंड है वहां पर फॉस्फेट ग्रुप क्या होगा, ऐड होगा, ठीक है, इसीलिए हम इसे एंड लेबलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं कि जो POLYNUCLEOTIDE KINASE है वो यूज होता है एंड लेबलिंग के लिए, ठीक है, तो इसीलिए थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गेट 2011 में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, identify the correct statements. Five prime end and three prime end of the transcript can be mapped by utilising PCR. चलिए मैं मान लेती हूँ आप लोगों ने ये चीजें नहीं पढ़ी अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन देखिए, S one nuclease can cleave the DNA strand of a DNA RNA hybrid. ये ऑप्शन बिल्कुल रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि अभी हमने एस वन NUCLEASE को देखिए जाके क्या डील किया था, एस वन NUCLEASE पे अगर हम चलें तो देखिए S one nuclease but double stranded DNA और डीएनए आरएनए हाइब्रिड इसे डिग्रेड ये नहीं करता, क्रॉस लग रहा है डीएनए आरएनए हाइब्रिड को क्या नहीं करता, ये नहीं करता, डबल स्टैंडर्ड डीएनए हो और डीएनए आरएनए हाइब्रिड हो उसे डिग्रेड नहीं कर सकता। ठीक है, तो ये ऑप्शन क्या हो गया आपका, रॉन्ग हो गया। तो देखिए क्यू रॉन्ग हो गया तो डी वाला गया और ए वाला गया। ठीक है, next T four polynucleotide kinase is used for three prime end. क्या टी फोर जो पॉली POLYNUCLEOTIDE KINASE है वो थ्री प्राइम एंड लेबलिंग के लिए यूज होता है या फाइव प्राइम के लिए? फाइव प्राइम के लिए। तो ये ऑप्शन क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो देखिए आर भी गया आपका। ठीक है, क्या बचा, सिर्फ और सिर्फ सी बचा। Baculovirus autographa californica can be used as an insect expression vector. P and S क्या है आपका, करेक्ट है। ठीक है, आप एलिमिनेट करके भी आंसर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेट 2006 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। The enzyme that can be used in five prime end labelling, five prime end labelling of DNA are, कौन सा फाइव प्राइम एंड लेबलिंग के लिए यूज किया जाता है? टी फोर POLYNUCLEOTIDE KINASE. कौन सा यूज किया जाता है? T four polynucleotide kinase. Alkaline phosphatase phosphate group को रिमूव करता है फाइव प्राइम एंड से, डीएनए LIGASE ज्वाइन कराता है डीएनए मॉलिक्यूल्स को, टर्मिनल ट्रांसफरेज क्या करता है, होमोपॉलीमर टेलिंग करता है। इट मींस दैट कि जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं वो ऐड होते हैं थ्री प्राइम एंड पर, ठीक है, टर्मिनल ट्रांसफरेज से। फाइव प्राइम एंड लेबलिंग किससे होती है? टी फोर POLYNUCLEOTIDE KINASE से, इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, फाइव प्राइम एंड लेबलिंग। ठीक है, फाइव प्राइम एंड लेबलिंग में यूज होता है टी फोर POLYNUCLEOTIDE KINASE. चलिए, आई होप सो आपको ये बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट हो आप मुझे either Gyanvarsha query at the rate Gmail dot com पर मेल करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं Gyanvarsha, Gyanvarsha के नेम से हमारा टेलीग्राम पर चैनल है, Gyanvarsha के नेम से, सेम Gyanvarsha के नेम से आप टाइप कीजिए, आपको टेलीग्राम पर हमारा चैनल मिल जाएगा। अब वहां पर मैं ये पीडीएफ अपलोड कर दूंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.